Hare Krishna Hare Krishna, welcome you all in the class. तो आज की क्लास में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो हम श्रीपाद रूप गोस्वामी जो है उनके द्वारा विरचित श्री मनः शिक्षा कर रहे हैं, ठीक है ना। तो पिछले क्लास में हमने फोर्थ श्लोका किया था, ठीक है ना। तो फोर्थ श्लोका हमने पढ़ा था, उसकी मीनिंग देखी थी, लेकिन हमने भक्ति विनोद ठाकुर का सॉन्ग नहीं किया था और साथ में हमने जो है थोड़े से वो भी नहीं देखे थे उदाहरण या और भी जो आज जो हमारे srila prabhupada के जो शिष्य लोग हैं जिन्होंने इस बुक में लिखा है, है ना, शिवराम महाराज हैं, सचिनंदन महाराज हैं, उर्मिला माता जी हैं, उन्होंने भी अपनी कमेंट्री इसमें दी है। तो सबकी तो नहीं पढ़ पाऊंगी, लेकिन थोड़ा थोड़ा हम पढ़ने की कोशिश करेंगे ताकि हम इन चीजों को समझ सकें, ठीक है ना। तो आइए जो फोर्थ वन है उसको हम शेयर करते हैं, ठीक है ना। तो फोर्थ श्लोका जो है उसको शो कर सकते हैं। नमो विष्णु पादाय कृष्ण प्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्ति वेदांत स्वामिनिति नामिने। नमस्ते सारस्वते देवी गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देश तारिणे। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। श्री मनः शिक्षा की जय, श्रीपाद रूप गोस्वामी की जय। तो मन को हमें कैसे इंस्ट्रक्ट करना चाहिए ये श्रीपाद रूप गोस्वामी हमें बता रहे। तो चौथे श्लोक में वो अपने मन को एक विशेष तरह से इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं और इनके बहुत मीनिंग भी बहुत जो है वो गुण है, तो इसको समझना बहुत जरूरी है। और इस तरह से हम अपने मन को इंस्ट्रक्शन दे सकते हैं और उन चीजों से दूर रहने की कोशिश कर सकते हैं जो हमें भक्ति में बाधा देती है। तो आइए हम चौथा चौथा जो श्लोक है वो हम पढ़ते हैं। जैसे हमने देखा था कि जगन्नाथ अष्टकम जैसे पढ़ते हैं वैसे इस वर्सेस को पढ़ते हैं, है ना। असद्व्रता वेश वीरजमति सर्वहरित्वहरणी कथा मुक्ति व्याघ्र न शृणु किल सर्वात्म ग्लिननी। अपि त्वक्त लक्ष्मीपतिरतिमितो व्योम नयनीं व्रजे राधा कृष्ण स्वरतिं मणिद्वतं भज मन।
ऐसे बोलते हैं, है ना। तो इसमें क्या बता रहे हैं कि हे भैया प्यारे मन, तो लास्ट लाइन जो है व्रजे राधा कृष्णो स्वरतिम, है ना। कौन सी रति? भगवान की स्वरति, है ना। स्वरति का मतलब होता है कि भगवान अपना ओन लव देते हैं, त्वम भजम मन। तो यहाँ हमें पहुँचना है, केवल राधा कृष्ण की स्वरति रूपी मणि को ही हमें प्राप्त करना है। ये मन को इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं। और कहाँ कहाँ बचना है और कौन कौन लोग यहाँ नहीं पहुँचने में हमारा जो है डिस्टर्ब क्रिएट करते हैं, तो मन को बताते हैं कि हे प्यारे मैया मन, कि ये जो हमारा जो धन है कि कृष्ण में रति करना है, राधा कृष्ण के स्वरति मणि रूपी में अपना मन लगाना है, इस रति का जो हरण है, इस धन का जो हरण है, ये कौन कर लेते हैं? असदव्रत वेश्या, है ना। विसृज मति सर्वहरणी, तो जो विशुद्ध रूपी मन सर्वस्व धन का हरण करने वाली जो असाद्रा रूपी वेश्या का और संपूर्ण रूप से आत्मसत्ता तक को निगलने वाली मुक्ति कथा रूपी बागनी का सर्व प्रकार से निश्चित रूप से त्याग करना, है ना। तो दो चीजों को त्याग करने को कह रहे हैं, क्योंकि एक क्या है, असदव्रत। असत व्रत जो है वो नहीं करना चाहिए, क्योंकि असत असत व्रत करने से क्या होता है, जैसे एक वेश्या जो है वो प्रेम दिखाती है और व्यक्ति को क्या लगता है कि हमसे प्रेम करती है, लेकिन वो धन, वो जो व्यक्ति का धन लूट कर उसको कंगाल करके चली जाती है। उसी तरह से जो भक्त होते हैं उनका जो कृष्ण प्रेम रूपी जो धन उनके पास है, उनका जो मन भगवान के चरणों में लगा हुआ है, भक्ति में लगा हुआ है, उस भक्ति रूपी जो मणि है उसको वो चुरा लेती है। क्या कौन चुरा लेती है? असद व्रत रूपी वेश्या, है ना। तो इससे हमें असद, यानी कहने का मतलब क्या है कि असद व्रत से हमें दूर रहना चाहिए। और दूसरी चीज क्या है कि जैसे कि बाघ, बाघनी होती है, या फिर बाघ नहीं बोला गया, टाइ, टाइग्रेस, <laughs> शी टाइगर, है ना। तो वो क्या, बाघनी क्या करती है, कुछ भी कुछ खाती है ना तो वो पूरा निगल जाती है, है ना, पूरा निगल जाती है। उसी तरह से अगर आप भक्ति करते हैं और लक्ष्य कृष्ण प्रेम नहीं होकर मुक्ति की तरफ अगर आकर्षित हो गए तो क्या होगा, ये बाघनी की तरह आपके अस्तित्व को ही निगल जाएगी। यानी आत्मा का जो स्वभाव है कृष्ण प्रेम प्राप्त करना, उसकी फॉरगेटिंग कर देगी और आपको मुक्ति रूपी जो छोटा लक्ष्य है वो प्रदान कर देगी। और उसको प्राप्त करके आप वापस भौतिक जगत में आने वाले हैं। तो जिस तरह बाघिन पूरी चीजों को खा जाती है, उसी तरह से हमें भी मुक्ति रूपी अगर हमने चीजों की तरफ आकर्षित हो गए तो हम कृष्ण प्रेम नहीं प्राप्त कर पाएँगे।
है ना, यही समझा रहे हैं। तो इसलिए हे मन, तुम मुक्ति और असत व्रत रूपी चीजों से दूर रहो, है ना। मन को क्या कह रहे हैं, जो असत व्रत है, है ना, जो व्रत जो हमारी भक्ति के अनुकूल नहीं है, है ना, अत्याहार, प्रयासस, प्रजल्प, नियमाग्रह, जनसंगस्य, लौल्यम, ये सब चीजों से भैया तुम दूर रहो। असत व्रत है ये, है ना। मदिरा पान करना, है ना, आ, चार नियम हमारे जो हम पालन करते हैं वो चारों नियम है ना, मांस मांस मछली और का भक्षण करना, है ना, असत स्त्रियों के संग संग करना, है ना, जुआ खेलना, तो ये सब जो चीजें हैं ये असत व्रत है। अगर हम भक्ति में ये चीजें करेंगे तो हम कृष्ण रूपी प्रेम धन को प्राप्त नहीं कर पाएँगे। इसलिए हे भैया मन, इनसे दूर रहो। और अपि त्वक्ता लक्ष्मीपति रतिम मितो व्योम, व्योम नयनी, है ना, व्योम नयनी। तो यहाँ पे बताया है कि इवन क्या बताया जा रहा है कि जो वैकुंठ में लक्ष्मीपति जो नारायण है उनकी तरफ भी आकर्षित मत हो, मुक्ति की तरफ भी आकर्षित मत हो और नारायण की तरफ भी आकर्षित मत हो, है ना। क्योंकि जब आप धन ऐश्वर्य देखते तो क्या होता है, व्योम नयनी, इनको देखकर जीव जो है कैसे हो जाता है, असली जो प्रयोजन होता है उसको भूल जाता है, विवल्डर हो जाता है माइंड। तो तुम नारायण के साथ जो लक्ष्मी वैकुंठ में वास करती है उनका भी रति त्याग दो और केवल और केवल श्री राधा कृष्ण व्रजवास पूर्वक रहकर उनका भजन करो। ये इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं। तो एक थोड़ा अजीब लग रहा है कि चलिए आप ये कह रहे हैं कि असत जो ये आपका जैसे इंग्लिश में बोले अबेंडन और the prostitute of mundane talks, असत व्रत, मंडेन टॉक्स नहीं करने चाहिए, प्रजल्प, है ना, जो कि क्या करते हैं हमारे इंटेलिजेंस को चुरा लेते हैं। और do not listen at all to the story of tigress ने मुक्ति। <clears throat> वो क्या करती है, पूरी सोल को ही निगल जाती है। आत्मा के जो चेतना है कि कृष्ण प्रेम प्राप्त करना है उसी को निगल जाती है मुक्ति अगर आप <clears throat> प्राप्त करने में लग जाएँगे तो। तो more also give up the attachment to the husband of Lakshmi Shri Narayan who only lead one to the Vaikuntha. उनको भी तुमको भजना नहीं है नारायण जो लक्ष्मीपति नारायण है। इसके जगह हमें जो व्रज में हमें जो श्री श्री राधा कृष्ण हैं उनको, उनके चरणों की सेवा करनी है, उसके उनका भजन करना है हमें, ठीक है ना।
तो आइए इसको समझते थे, हम लोग समझे थे इसको डिटेल में हमने देखा था। इसके बाद हम कि मति सर्वहरणी असाध्य रूपी वेश्या, तो इसलिए हमें जो जो मति जो है जो असद वार्ता में लग जाती है, प्रजल्प में लग जाती है, वो क्या करती है, हमारे भजन को नष्ट कर देती है। तो असद वार्ता में बहुत कुछ आता है, टीवी देखना, मोबाइल देखना, हमने सब डिस्कस किया था। इसके बाद देखिए आगे चलिए, सेकंड हमने इसको डिस्कस किया था कि सर्वत्व मलिनी मुक्ति व्याघ्री कथा, है ना। देखिए है ना कि सायुज्य मुक्ति आत्मसत्ता को सहज ही संपूर्ण रूप से निकल जाती है, नष्ट कर देती है। मुक्ति में ब्रह्म सत्ता मानी जाती है, वो भी आकाश कुष्म की भांति संपूर्ण झूठी एवं बागंडर मात्र है। वास्तव में सर्वशक्ति संपन्न भगवान ही एकमात्र परम तत्व है और उनकी नित्य परिशक्ति ही है। ये सब हमने डिस्कस किया था, हमने देखा था कि किस तरह से ब्रह्म में लीन होना जीव का धर्म नहीं है। इतना कुछ होकर व्यक्ति अगर ब्रह्म ब्रह्म को अपना लक्ष्य बना लेता है तो भी वो अशांत रहेगा, उसका जीवन जो है, लक्ष्य जो है कृष्ण प्रेम है और उसको प्राप्त करने से वो चूक जाएगा। फिर इसके बाद हमने वर्णन किया था व्योम नयनी लक्ष्मी पति रतिम, है ना, वैकुंठ के परम व्योम में, है ना, आपने देखा है ना वैकुंठ में नारायण जो है वो लेटे रहते हैं, उनके तरफ भी हमें आ, जो आसक्ति नहीं रखना है, है ना। तो, तो पाँच प्रकार की मुक्ति होती है, उसका सब वर्णन हमने देखा था। और फिर कहाँ करना है, स्वरतिम मणित, क्योंकि मन जो है कहीं ना कहीं आसक्त जरूर रहेगा, मन को आसक्ति से अलग नहीं किया जा सकता। तो अगर हम कह रहे हैं ये नहीं करना, ये नहीं करना, ये नहीं करना है, तो करना क्या है ये भी बताया है। ये हमारे आचार्यों की विशेषता है, यही srila prabhupada भी फॉलो करते हैं। ये नहीं करना, ये नहीं करना और करना क्या है, ये दोनों चीज बताते और करके डिमॉन्स्ट्रेट करके भी दिखाते हैं, जिससे क्या होता है कोई भी जीव को फॉलो करना बहुत आसान हो जाता है, है ना। तो करना क्या है, हमें स्वरति मति, भगवान की जो निज भक्ति है, ब्रज प्रेम है, है ना, भगवान जो ब्रज में राधा कृष्ण है उनकी भक्ति हमें करनी। क्लियर हो गया था ये श्लोक में? तो हे भैया मन, इधर उधर मत भटको, इवन नारायण के पास भी मत भटको, मुक्ति के पास भी मत भटको भटको और असद व्रत की तरफ भी मत जाओ। फिर तो भक्ति विनोद ठाकुर जो है इसी श्लोक है ना, तो देखिए इसमें स्टैंडर्ड बढ़ता जा रहा है ना मन शिक्षा में, फोर्थ में। तो फोर्थ में कहाँ स्टैंडर्ड पर आ गए कि व्यक्ति को क्या क्या प्राप्त नहीं करना है, असत व्रत यानी प्रजल्प में नहीं पड़ना है। तो प्रजल्प का मतलब क्या होता है, जो भक्ति को डिस्टर्ब कर देता है, है ना। प्रजल्प, मंडेन टॉक्स, जितनी भी भौतिक तरह की वार्ताएं होती हैं तो उन सब में असद व्रत आ जाते हैं। और भी कई चीजें थी वो हम डिस्कस किए थे। तो ये सब जो है नहीं पढ़ना चाहिए, मुक्ति में नहीं पढ़ना चाहिए और नारायण में भी नहीं पढ़ना चाहिए। देखिए तो यहाँ पे देखिए भक्ति विनोद ठाकुर जो है लिखते हैं, कृष्ण व्रत बिना अन्य असत व्रत बलि जने सेई वेश्य अति भयंकरी, श्री कृष्ण विषय मति जीव दुर्लभ यति सेई वेश्य, सेई वेश्य मति लय हरि। Discuss about useless thing without speaking of Krishna is like a frightening prostitute. Such talk takes all thought about Krishna. ये क्या स्टील, जैसे कि वेश्या धन चुरा लेती है व्यक्ति का, उसी तरह से ये जो असत व्रत रूप व्रत, व्रत है, प्रजल्प है, ये क्या करते हैं, हमें कृष्णा का जो थॉट है, स्मरण है, वो चुरा लेते हैं। Which are extremely rare for living being. भगवान के, के स्मरण करना, कीर्तन करना, भक्ति करना जो इतना रेयर निधि है, उसको ये जो है चुरा लेती है। फिर उसके बाद बता रहे हैं, सुन माया बलि ते तो माया मुक्ति नामे सर दुलनी, तारा कथा यदि सुनी सर्वात्मा संपत्ति गिली खाया। माइंड क्या करो, मैं तुम्हें बता दे रहा हूं कि if you listen to the crouching tigress called liberation mukti, it is devour all the opulence, opulence of the soul. जो आत्मा का जो स्वभाव है कृष्ण प्रेम रूपी धन, इसका वो मुक्ति रूपी जो टाइग्रेस है वो चोरी कर ले। अगर आप मुक्ति में लग जाएंगे, जीव अगर मुक्ति को लक्ष्य बना लेगा तो फिर उसके आत्मा का हनन हो जाए। तद उदय त्याग करे मुक्ति कथा परिहारे, लक्ष्मीपति रति रख दूरे, से रति प्रबल हाले परे व्योम देख फेले, नाही देया वास व्रज पुरे। तो यहाँ पे क्या बता रहे हैं कि renounce both liberation and unless discussion, यानी प्रजल्प को और मुक्ति का हमें त्याग करना पड़ेगा। And even give up attachment to Lord from form as a Lakshmi husband Narayan. If your love for Narayan is too strong, it will send you to Vaikuntha, Param Vyom, and you will not find shelter in Vraja. ये प्रॉब्लम है, हम व्रज में नहीं जाएंगे, हम वैकुंठ में चले जाएंगे, ठीक है ना। तो व्रजे राधा कृष्ण रति अमूल्य धन अति न, ताई तुम भजे चिरदिन, रूप रघुनाथ पदे सेई रति प्रथ-, प्रार्थनाया एई भक्ति विनोद दीन हीना। But love for Radha and Krishna in Vraj, grand, unique and incomparable treasure. So prayer for that every day.
लेकिन भगवान जो ब्रज में वास करते हैं राधा कृष्ण, उनकी भक्ति करने से जो हमें अमूल्य निधि प्राप्त होगी वो इनके करने पर नहीं होती है। तो देखिए भगवान में नारायण में कोई अंतर नहीं है, लेकिन अंतर है भी। क्या अंतर है कि भगवान जो राधा कृष्ण है रस की दृष्टि से सर्वोच्च सर्वोच्च स्तर पर वास करते हैं। समझ में आया? व्रज व्रज का जो रस है वो सर्वोच्च रस है, गोपी भाव जो है सर्वोच्च भाव है रस की दृष्टि से, है ना। तो this lowly and poor Bhakti Vinod pray for such love at the feet of Rupa Raghunath. इसलिए जो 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 दुखी जो भक्ति विनोद ठाकुर हैं वो प्रार्थना करते हैं कि हमें सदैव राधा कृष्ण के युगल चरणों की प्रीति प्राप्त हो। ठीक है ना। तो उसके बाद जो है इसी जो श्लोक है, इस श्लोक पर जो शिवराम महाराज ने भी बहुत सुंदर जो दिया है, इसको हम पढ़ते हैं ताकि हम इसको कुछ पॉइंट्स और अच्छे से हम समझ सकेंगे। तो शिवराम महाराज जो है उन्होंने कमेंट्री दी है, भक्ति विज्ञान महाराज ने कमेंट्री दी है और उर्मिला माता जी ने भी दी है। तो सबसे पहले हम शिवराम महाराज का देखते हैं। The first verse are in the sense the introduction of Manah Shiksha and the following five verses deal with the practical uh, methodologies for advancing in spiritual life in Krishna consciousness. ठीक है, तो ये जो मना शिक्षा का ये तीन श्लोक है, following five verse deal with a practical methodology, इसे बता रहे हैं कि किस तरह से हम प्रैक्टिकली यानी अपने जीवन में किस तरह से हम इस, इसको ढाल सकते हैं इन शिक्षाओं को, इसको इलस्ट्रेट किया गया है ना। कि अगर हम भक्ति कर रहे हैं लेकिन साथ साथ में असदव्रत पालन कर रहे हैं, मुक्ति की इच्छा यानी तत्व विभ्रम है हमें, या हम वैकुंठ में सोचते कि नारायण की भक्ति करना और कृष्ण की भक्ति करना एक होता है, तो भैया मन इस यहाँ पे प्रयोजन आचार्य है ना, तो वो क्या बता रहे हैं, नहीं नहीं सेम रिजल्ट नहीं प्राप्त होने वाला है। है कृष्णा के ही सारी चीजें, लेकिन ब्रह्म परमात्मा और भगवान में अंतर हो जाता है, है ना। ब्रह्म रियलाइजेशन फर्स्ट रियलाइजेशन है, परमात्मा रियलाइजेशन भी रियलाइजेशन है भगवान का ही, लेकिन रस की दृष्टि से अभी कम है। लेकिन भगवान रियलाइजेशन जो होती है वो पूर्ण रियलाइजेशन। अभी क्लियर है? तो इसलिए भैया मन भगवान रियलाइजेशन जो ब्रज में कृष्ण रहते हैं, ब्रजेंद्र नंदन कृष्ण, ये हमारे टारगेट होने चाहिए, गोपीनाथ हमारे टारगेट होने चाहिए। क्लियर हो गया?
तो थोड़ा आप लोग भी जाग जाइए। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। अभी जो मैं आपको बताने जा रही हूँ ये पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। समझ तो गए लेकिन टेक्निकल समझे हैं, थोड़ा और डीपर हम समझ सकेंगे जब हम ये शिवराम महाराज और इनके थोड़े से परपोर्ट्स को देखेंगे। इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, इसलिए मैं थोड़ा सा डिस्कस कर रही हूँ। हालांकि हमने इसको काफी डिटेल में किया है, लेकिन आज थोड़ा सा इनके भी बातें सुन लेते हैं। फिर शिवराम महाराज करेंगे, rising to the realm of spontaneous devotional service and appreciate of the Lord, Raghunath Das Goswami speak verse about different obstacle which arise in devotional service. These obstacles are an internal nature of anartha, external nature in terms of bad habit, and those imposed by the forest of material energy upon the living entities. समझ में आया कि हमारे जो भक्ति है इनमें बाधाएं होती हैं, अंदर से भी होती हैं, बाहर से भी होती है, ठीक है ना। तो बाह्य रूप से कैसे आते हैं वो, अम, हमारे पास ऑब्स्टिकल, वो आते हैं हमारे बैड हैबिट्स के द्वारा। असतव्रता, बैड हैबिट्स, देखिए अभी और क्लियर हो रहा है ना। तो बैड हैबिट्स हमें नहीं पालने हैं। जो हमें ऑब्स्टिकल होती है वो होते हैं अनर्थ, हमारे अनर्थ होते हैं, है ना। हृदय दौर्बल्यम, अपराध, असतृष्णा, है ना, और तत्व विभ्रम, ये चार प्रकार के अनर्थास होते हैं। तो ये अनर्थास भी जो होते हैं ये इनर होते हैं और बाहर से बैड हैबिट्स के रूप में असतव्रत होते हैं। ये सब मिला के असतव्रत जो है भक्ति में बाधा डालते हैं। क्लियर हो गया? फिर और बता रहे हैं how are these obstacle overcome, कैसे हम इसे ओवरकम कर सकते हैं। The answer is to gross obstacle और external obstacle which impeded the cultivation of practice of sublime transcendental love for Sri Krishna, we have to take shelter of Brajendra Nandan Krishna in the association of great Parampara Acharya. Clear हो गया? जब हम परंपरा से गुरु की शरणागति स्वीकार करेंगे और हम जब ब्रजेंद्र नंदन कृष्ण की शुद्ध भक्ति करेंगे तो ये सब चीजों को दूर किया जा सकता है, जड़ से दूर किया जा सकता है। क्लियर हो गया? तो देखिए कितना इंपॉर्टेंट है इस बात को समझना कि हमारा टारगेट अगर प्रेम है तो क्या-क्या ऑब्स्टिकल आएंगी, ये सब ऑब्स्टिकल। तो अभी देखिए भारत में कितने लोगों को ये पता होगा आपके हिसाब से? देवी देवताओं में भगवान में ही अंतर नहीं करते, तो अभी नारायण में और कहाँ से अंतर करने वाले। असत वन परसेंट भी
वन परसेंट खाली। वो सा- सब कहते सब एक ही है, बस उसी में फंसे रहते।
और तो कैसे एकदम साफ साफ मन को बोल रहे हैं। तो मन को ट्रेंड करना पड़ेगा, क्योंकि ज्यादा मेजोरिटी ऐसी है, हमारे भी संस्कार पहले ऐसे मिले, लेकिन अब सही ज्ञान लेकर मन को क्लीन करना पड़ेगा। तो पहले श-, शास्त्र का ज्ञान लेना पड़ेगा, फिर रखना पड़ेगा, फिर ऐसे संग में रहना पड़ेगा, फिर संकल्प पूर्वक अपना जीवन निर्वाह करना पड़ेगा भक्ति का। तो हे भैया मन सावधान।
जब तुम चैंटिंग करो हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, तो हमें केवल भगवान कृष्ण का स्मरण करना है, है ना। इसमें आचार्यों की टीका, टीका है ना, उसमें क्या बोलते हैं कि राम भी जो है यहाँ पे ये राधा रमण है। तो हम जिस भाव से महामंत्र की चैंटिंग करते हैं वही जाने वाले हैं, है ना। तो ये ध्यान रखिए। तो इसमें बताते हैं कि इसलिए हमें क्या करना चाहिए, जो फर्स्ट वर्स में बोला है कि ये सब हम क्यों नहीं कर पाते हैं, दंभ के कारण। पढ़ा है ना फर्स्ट में, दंभ, दंभ को छोड़ दो, हे भैया मन, दंभ को छोड़ दो और बाकी जो छह लोगों हैं इनकी रिस्पेक्ट ठीक से करो, अपूर्वम रति करो, यही बोला था ना। इसीलिए दंभ के कारण ये सब चीजें डेवलप होती। फिर बताते हैं Gaudiya Vaishnava do not walk down they the path of Lakshmipati Ratim to serve the association of Narayan in Vaikuntha planet. There are many incarnation of Lord, but uh, Vaishnava has chosen a particular deity, Isht Dev, when they serve internally. Raghunath Das Goswami is giving his opinion uh, by what one direction and aspir um, aspiration has to be. There will be always repeat the same thing, Vrajendra Nandan Krishna. Three word, Vraj, Radha, Krishna. ये मन को बहुत ध्यान दिले। वृंदावन में कृष्ण और कोई नहीं, कृष्ण मथुरा के भी कृष्ण नहीं, वृंदावन में कृष्ण। देखिए कितना क्लियर कर रहे हैं पूरा। फिर बता रहे हैं जो फर्स्ट ऑब्स्टिकल है असत व्रत। व्रत मतलब होता है meaning speaking, means truth. So asat means those who are against the truth, तत्व विभ्रम है ना, ट्रुथ, ट्रुथ के सही पता नहीं होना। असत मीन असाधु, so we have to devoid it. And mukti means liberation, Brahm effulgence or into body of Supreme Lord or other type of liberation is, is, is not recommended by the, by bhaktas. जो भक्ति करते हैं वो किसी प्रकार की मुक्ति की आशा नहीं करते हैं। तो इसमें चैतन्य चरितामृत में भी बताया गया है कि वैष्णव कौन होते हैं, जो असत्संग का त्याग करते हैं। असत्संग त्यागे से ही वैष्णव। क्लियर है? तो देखिए यहाँ पे मैच करके बता रहे हैं चैतन्य महाप्रभु की शिक्षाओं से, है ना। फिर the principle of enjoying this material world is the characteristic of asat. असत का मतलब क्या होता है, जब हम भौतिक जगत में भोग करने की इच्छा रखते हैं, तो वो असत हो जाता है। जब हम सभी चीजों को भगवान की सेवा के लिए यूज करते हैं तो वो सत हो जाता है। और सत कैसा होता है? टेम्परेरी होता है, है ना, अशाश्वत होता है। तो ये सब चीजें होती हैं। लेकिन मन क्या करता है, अलग अलग तरीकों से इसको इंजॉय करने की कोशिश करता है, मटेरियल जगत को भोगने की कोशिश करता है, है ना। जैसे हम आपको बताते हैं कि एक व्यक्ति हुआ, वो आ, मतलब देख रहा है कि ये जो लड़की है ठीक नहीं है, लेकिन उसके प्रति आकर्षित है, ठीक है ना। तो फिर आकर्षण के कारण वो जाके अपने गुरु को बोलता है कि हाँ हम ठीक तो है, भक्ति तो कर रहे हैं, लेकिन क्या करें, उससे आकर्षण भी खत्म नहीं हो रहा है और मैं इस बात से बहुत दुखी हूँ। तो, तो गुरु बोलते हैं हाँ ठीक तो है, लेकिन ये लड़की ठीक नहीं है, बाय नेचर ये ठीक नहीं है, तो इसे दूर रहो। तो कहते हैं कि अगर मैं इसको डिवोटी बना दूं तो
आप ऐसा करिए, बैंक के भेज दीजिए।
तब तो चलेगा ना।
और
<laughs> कुछ भी खा लो प्रसाद के नाम पे, भगवान खाते हैं नहीं वो तो साइड में है, क्योंकि हम खाते हैं तो चलता है, चलेगा सब। तो ये सब जो जो साइड साइड में चलते हैं ना, ये सब चीजें, ये सब चीजें थोड़ा सा देखते रहिए। तो इसी तरह देखते हैं कि जैसे कि प्रहलाद महाराज हैं, हिरण्यकश्यपु हैं, ये सब भी जो रहते हैं ये क्या करते हैं, ये इस भगवान का चिंतन करते हैं लेकिन नेगेटिव है। इसीलिए संग बहुत जरूरी होता है। इसमें एग्जाम्पल जैसे एक रत्न है, क्रिस्टल है, उस पर जैसी लाइट पड़ती है या जो भी चीज रहती है उसका ही वो रंग ले लेता है, है ना। उसी तरह हम जिसके संग में रहेंगे मन उस तरह से होने लगेगा। अगर हम ऐसे भक्तों के संग में रहेंगे ना जो आर्टिफिशियली रूप से भोग करते हैं, तो फिर हम भी स्मार्टली भोग करेंगे, और जो प्योर डिवोटी का संग करेंगे तो फिर हम किसी भी कीमत पर वहां पहुंचने का प्रयास करेंगे। क्लियर हो रहा है अंतर? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। तो क्रिस्टल का एग्जाम्पल दिया गया। फिर शिवराम महाराज और भी बहुत कुछ कहते हैं इसमें, बहुत इंपॉर्टेंट बात बताते हैं कि how will this wealth be lost. क्या हम कहते हैं कि अगर अगर हम लक्ष्मी लक्ष्मीपति के संग करेंगे तो हमारा वेल्थ जो है, कृष्ण प्रेम, वो लॉस्ट हो जाएगा। ये कैसे होता है? ये तो भक्ति विनोद कहते हैं दो तरह से वेल्थ लॉस्ट होता है। आपको कैसे पता चलेगा कि भक्ति जो है, आप तो वही, आप तो कीर्तन कर ही रहे हैं, चैंटिंग कर ही रहे हैं, तिलक लगा ही रहे हैं, है ना, लेकिन आपका वेल्थ लॉस्ट हो गया, आप कैसे समझेंगे? है ना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो दो चीजें आपके जीवन में घटेंगी। पहला, one knowledge become covered and then one loss one reserve. क्या हो जाएगा? हमारा जो ज्ञान है वो आच्छादित हो जाएगा, शुद्ध ज्ञान जो है आच्छादित हो जाएगा। क्लियर हो गया है ना? फिर हम कहेंगे ना डिवोटी बनाने, <laughs> ज्ञान आच्छादित हो जाएगा। And then one lose one resolve और in advancing stage of one greed और लोभ। मैंने कल भी बताया था ये बात कि हमारे अंदर जो लोभ है भगवान की भक्ति प्राप्त करने का, ये ये नहीं रहेगा।
हमारा लोभ खत्म हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये दो चीजें अगर हमारे भक्ति में हो रही हैं, हमारा ज्ञान कवर्ड हो रहा है और हमारा जो भगवान को भक्ति करने का जो लोभ है वो कम हो रहा है, तो समझना चाहिए कि हमारा जो ज्ञान है अब गलत हो रहा है, हमारी भक्ति गलत हो रही है, अपराध युक्त हो रही है, चेक करना चाहिए। तो भैया मन अपनी चैंटिंग को चेक करो, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट। और हमें कैसी भक्ति करनी है भगवान की? सिर्फ ऐसे उठाया चैंटिंग हरे कृष्णा सोलह माला कंप्लीट हो गई, नहीं, हमें बताया गया जैसे एक नव युवक एक नव युवती को याद करता है, वैसा लव लाना है हमें। तो we have to do something special ना, समझ रहे हैं ना, कुछ स्पेशल लव करना पड़ेगा भगवान से, ऐसे चलेगा नहीं तो सिंपल भक्ति कर रहे हैं, है ना। हमने अब अभी हियरिंग कर रहे हैं, ठीक है हियरिंग कर रहे हैं, लेकिन अभी कोई बिलेवेड की बात हो तो कितना ध्यान से और कितनी, कितना फेस चमक होके हम सुनेंगे, है ना। और अभी हम सो सो के सुन रहे हैं, सबको थप्पड़ मार मार के उठाना पड़ रहा है, भैया उठ जाओ, हरी हरी विफले जन्म गवाई नो। तो the example in his work असत व्रता वेश मीन्स प्रोस्टिट्यूट। इसलिए यहाँ पे जो रघुनाथ गोस्वामी है वेश्या का एग्जाम्पल दिए हैं। She revealed him all his money and then he finished. His money is gone and the pleasure is over. He is all finished. Similarly, the association of these people reveal us the, uh, us of the treasure of our hard-earned devotional service. The world treasure implies something very valuable that we want to protect. So even, even thought this treasure is in our heart, by wrong association we will lose it. We should be very careful. समझ गए? तो भगवान की शुद्ध भक्ति कब चली जाएगी पता भी नहीं चलेगा। और ये दो चीजें आने से हम चेक कर सकते हैं अपने हम अंदर, है ना। अच्छी चीज कितना अच्छे से बताया उन्होंने। तो हमें हमेशा अपनी भक्ति में चेक करते रहना चाहिए कि क्या हमारा लव ऐसा है जैसे कि एक नव युवक को नव युवती लव करते हैं। ठीक है पद्मा माता जी, क्लियर हो रहा है?
हाँ माता जी।
भैया कैसा लव करना है? हाँ, पंद्रह साल वाला लव करना है। <laughs> पंद्रह साल वाला लव करना है, है ना। कितना कितना वो वो एज की लड़कियाँ देखिए या उन उनके बच्चों को देखिए तो कितना कितना अलग अटैचमेंट होता है ना, कितना उत्साह होता है उनके अंदर हर चीज के लिए। वैसा उत्साह भक्ति के लिए होना चाहिए, है ना। इसमें इसमें और भी बहुत कुछ बताया है और मुक्ति को टाइग्रेस की तरह बताया है। इसमें बताया है कि a tiger is a very ferocious animal because she is desperate to get some food for her cub. So tigress mean a, a ferocious animal, a restless, rootless animal. The male tiger is little more laid back. He just has to feed himself.
But the female also have to feed her cubs. Therefore, she does not spare anyone. So Mayavadi philosophy is like that. It will destroy one devotion even at the advanced level. But this Gram Katha is the same category. This talk about furious thing and hear about these things. Ultimately, by this type of hearing and talking, one end up one talking about mundane subject. तो इस तरह से रघुनाथ दास गोस्वामी कहते हैं, otherwise the effect will be that these talk and desire will destroy our greed for devotional service, है ना। फिर भक्ति विनोद ठाकुर कहते हैं कि हमारा हार्ट जो है, जब हम मायावादियों की फिलोसफी पे अट्रैक्ट होने लगता है तो क्या होता है, हार्ड हो जाता है, हार्ड हो जाता है, कोमल नहीं रहता, मसृण नहीं रहता, इसलिए भक्ति नहीं कर पाएगा। तो इसलिए हमें केयरफुल रहना चाहिए। उसके बाद जो सचिनंदन महाराज जो है बताते हैं कि प्रजल्प और असतव्रता, ये जो है nonsense topic that like prostitute. Prostitute pretend a living excitement, but they are really after the men wealth. That is their motive, that want money. They then they will invite a prostitute in one life by talking prajalpa. When we prajalpa, we understood that we are just calling prostitute in our heart, and she will steal our Krishna prem. ठीक है ना। जब हम प्रजल्प करें, अपने आप को सावधान करने के लिए क्या करना चाहिए कि हम एक वेश्या को अपने हृदय में आने के लिए न्योता दे रहे हैं, और ये क्या करेगी, हमारा कृष्ण प्रेम चुरा के लेके चली जाएगी। तो वहीं पे स्टॉप कर देना चाहिए, ठीक है ना। The type of prajalpa that is most effective to steal determination, engage devotional service in and don't criticize other. समझ में आ रहा है? ये सब चीज करना पड़ेगा। Bhakti Vinod Thakur says that discuss of temporary thing is the prajalpa, and Sridhar Swami says it is a village religion, Gramya Katha. Important to reduce non-devotional lecture outside movie and other mundane entertainment. They leave permanent impression in the consciousness. If one is not careful, they will steal our Krishna Prem. Exactly when it's get too much and one conscious suffer and there is a remembrance of movie instead of Braj Bhakti we carry.
है ना, ऐसे होगा। तो हमें क्या करना है, युक्त वैराग्य करना है। युक्त वैराग्य इज द ऑल्टरनेटिव। उसके बाद एक और महाराज हैं भक्ति विघ्न महाराज, वो भी इस पे बहुत सुंदर कमेंट्री दिए हैं। इसमें बताते हैं कि उन्होंने बताया कि व्रज राधा कृष्ण स्वरति मनीम दौ त्वम भज मना, है ना। तो स्वरति, स्वरति भगवान की जो स्वरति है, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट। स्वरति मतलब शुद्ध प्रेम, ये हमारा धन है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि असद व्रत जो है वो उसका प्रभाव है। आप लोग पढ़िएगा, इसमें बहुत डीलिंग में है और सबका अलग अलग उन्होंने दिया हुआ है। इस तरह से हम असदव्रत है, लिबरेशन है, किस तरह से हमें प्रभावित करता है। इनकी इनकी जो टीका है जब आप पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा कि लिबरेशन मतलब क्या होता है, है ना। गोलोकेश्वरी ने पढ़ा था और मुझे बताया था बड़े अच्छे से।
यस माता जी, मैं अगर आप कहेंगे तो मैं एक बार शेयर कर सकती हूँ। दो छोटी, बहुत छोटी छोटी सी स्टोरीज हैं।
हाँ, सब बहुत छोटी छोटी स्टोरी है।
भक्ति ज्ञान स्वामी।
वैकुंठा की स्टोरी है।
जी माता जी, वो ही मैं भी एक बार दोबारा से देख रही थी, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब वहाँ पे बता।
हाँ। क्यों नारायण की भक्ति नहीं करनी है, तो उसमें गोप कुमार की स्टोरी है, बताइए।
जी माता जी। माता जी यहाँ पे क्या होता है कि अ, जो रघुनाथ दास गोस्वामी है वो बताते हैं कि जो अ, श्रीमद् भागवत अमृत है उसके सेकंड पार्ट में किस तरीके से जो गोप कुमार है वो वैकुंठ में पहुंच जाते हैं। पर वहां जाकर के मतलब उन्हें सब कुछ बहुत अच्छा लगता है शुरुआत में, वो वहां के जितने प्लेजर्स थे, वहां पे जितने जितने रत्न थे, उन सबको उन्होंने देखा। पर हुआ क्या, मतलब उनका मन नहीं करता था वो सब पहनने का, क्योंकि वो बाय नेचर एक ग्वाल बाल थे। तो वहां पे क्या हुआ, फिर उन्हें पता लगा कि अ, एक दिन उन्होंने अ, नारायण के सामने जाके वो चिल्लाए, गोपाल गोपाल मैं यहाँ हूँ। तो जो वैकुंठ की सारी पब्लिक थी वो डिस्टर्ब हो गई। उन्होंने कहा "श्श, श्श, यहाँ पे ऐसे बात नहीं करते। वो उन्होंने साइड में लेके गए उनको और उन्हें चुप करा दिया। तो वहां पे उन्हें लगा कि अ, जो नारायण मेरे सामने बैठे रहते हैं, मैं उनके लिए फ्लूट बजाता हूँ, तब तक तो सब सही था, पर जैसे ही मैंने उन्हें गोपाल बनाया, अ, बुलाया, वहीं पे उन पे प्रेशर आ गया बहुत ज्यादा। तो फिर उन्हें धीरे धीरे ये लगने लगा कि मैं मतलब मैं यहाँ पे हूँ तो, पर मैं यहाँ पे खुश क्यों नहीं हूँ, मतलब यहाँ सब कुछ है पर कहीं ना कहीं कुछ चीज मिसिंग है। तो बाद में जो नारद मुनि आते हैं वो उनसे पूछते हैं कि ऐसा क्यों हुआ है, मैं मतलब मैं यहाँ पे खुश नहीं हूँ फिर भी। तो वो बताते हैं कि तुम यहाँ के हो ही नहीं,
<laughs> तुम ब्रज के हो।
इसलिए यहाँ पे खुश नहीं हूँ। तो इस तरीके से
इवन कावर्ड बॉय भी बन गए थे नारायण, तो कैसे खेल लेते थे कि वो गोपाल बनेंगे और वो जो उनकी जो लक्ष्मी है वो जो है वो राधा, है ना।
हाँ, राधा रानी बन गई।
लेकिन कैसे थे, नारायण की तरह थे वो, बोल तो रहे थे, सब कर रहे थे, लेकिन उनके जो फ्रेंड थे वो वो, वो नीचे खड़े हुए थे और वो ऊपर सिंहासन में बैठे हुए थे। ऐसे गाय थोड़ी चलती
दो मिनट बाद ही वो खत्म हो गया था सब कुछ।
<laughs> हाँ,
तो इस तरीके से मतलब पता चला कि जब मतलब अगर हम वैकुंठ में जाते हैं तो हमें वो प्रेम जो राधा कृष्ण वाला जो प्रेम है वो प्रेम हमें कभी प्राप्त नहीं हो सकता उस जगह पे रह के।
हम्म।
तो इस वजह से वैकुंठ जाने के लिए मना करते हैं। और एक, हाँ, एक और छोटी सी स्टोरी थी माता जी कि ये बताने के लिए कि अ, क्यों जो अ, राधा रानी है वो अ, सिर्फ व्रज में ही लोगों को एक्सेप्ट करती हैं।
और एक और।
तो यहाँ पे एक छोटी सी स्टोरी थी अ, कृष्णदास बाबा जी के बारे में। तो वो जो थे वो बरस बरसाना के आसपास रहते थे। तो ही वॉज अ बॉय और उन्होंने ना वहाँ पे जाके बहुत अपना भजन किया था बहुत ज्यादा। पर तो एक दिन उन्हें क्या लगा कि मैंने ना कभी कहीं किसी धाम की यात्रा नहीं की है, मैंने चार धाम की यात्रा नहीं की, तो मैं ऐसा करता हूँ मैं चार धाम की यात्रा पे निकलता हूँ। तो रात में उनके स्वप्न में राधा रानी आई और उन्होंने कहा तुम्हें कहीं जाने की जरूरत नहीं है, तुम्हें जो चाहिए वो मैं यहीं प्रोवाइड कराऊँगी। पर वो नहीं माने और वो यात्रा पे चले गए। तो जब वो द्वारकाधीश की यात्रा करके आए, वापस लौटे, तो उनके स्वप्न में फिर आई राधा रानी और उन्होंने कहा go away, go away, you have been accepted by, कि मतलब जो रुक्मिणी जी हैं उन्होंने आपको as as your as your servant आपको एक्सेप्ट किया है, अब मैं एक्सेप्ट नहीं कर सकती, तो you just go away from here.
हम्म,
तो अ, बहुत ज्यादा जब उन्हें ये चीज पता लगी तो वो मतलब वो काफी ज्यादा परेशान हुए। उन्होंने बहुत बार वो मतलब हरे कृष्णा महामंत्र करते रहे करते रहे। तो धीरे धीरे उन्होंने देखा कि उनकी जो पूरी बॉडी थी वो फ्लेम्स में हो गई। अ, तो जगन्नाथ दास बाबा जी जो थे वो अ, उनको देखने आए वहां पे, मतलब उनको बताया गया कि कुछ कुछ ऐसा है, तो वहां पे देखने आए तो उनकी जो पूरी बॉडी थी वो एशेस में हो चुकी थी वहां पे। तो मतलब अ, कोई ये प्रश्न कर सकता है वहां पे कि राधा रानी जो है वो मतलब ऐसा क्यों उन्होंने एक्सेप्ट नहीं किया हमें, या फिर अ, मतलब दर्शन के लिए ही तो गए थे, इसमें जाना कौन सा बुरी बात है। तो वो कहती हैं कि वो श्री कृष्ण तक को बोलती हैं जब अ, युद्ध चल रहा होता है तो वो बोलती हैं कि भले ही आप वही श्री कृष्ण हो और मैं वही राधा रानी हूँ, मेरा प्रेम आपसे कम नहीं है, पर फिर भी मैं आपको यहाँ पे प्रेम नहीं कर सकती। मतलब मैं यहाँ पे बहुत डिस्टर्ब्ड फील करती हूँ, मैं आपको सिर्फ जो प्रेम कर सकती हूँ वो वृंदावन में आपको वो प्रेम दे सकती
मथुरा में जाती है स्नेह कहना चाहिए। और एक बहुत अच्छी स्टोरी है मंडन टॉक्स के लिए, अकबर और बीरबल की, है ना, इसमें मेंशन है। तो अकबर और बीरबल में अ, अकबर जो होता है वो बीरबल से कहता है कि भाई तुम बहुत अच्छे हमारे मंत्री हो, और मैंने तुम्हारे पुराणों में सुना है कि अ- अप्सरा कुछ होती है, और मैं <laughs> क्या है, अप्सरा और विच यानी जो अ, क्या बोलते हैं उसको, डाइन, दोनों को देखना चाहता दोनों को देखना चाहता हूँ, अब तुम अरेंज करो मेरे लिए।
हूँ। <laughs> चुड़ैल, हाँ।
तो अकबर कहता है भैया अप्सरा हम कहाँ से जाएंगे, तो स्वर्ग में मिलती है, तो अब भाई नहीं आज्ञा पालेंगे तो मार देंगे। तो उन्होंने क्या किया, एक अपनी गए और अपनी वाइफ को बोला कि आप ऐसे ऐसे बुर्का पहन लीजिए, और फिर उसके साथ एक वेश्या के पास गए, उनको भी बुर्का सुंदर थी, दोनों को बुरखा में खड़ा कर दिया। तो फिर बोला कि भाई अब मुझे अप्सरा के दर्शन कराओ। तो वो क्या करते हैं, उन्होंने अपनी वाइफ को कहते हैं कि थोड़ा घूंघट उठा लो ऐसे। तो वो देखते हैं कि उनकी वाइफ बहुत बूढ़ी है, रिंकल्स हैं चेहरे पर, सब कुछ है। कहते अकबर ये अप्सरा है। तो अकबर कह रहे ये अप्सरा कैसे है, ये तो बिल्कुल बेकार लग रही है देखने में, बूढ़ी लग रही है। कि नहीं ये बहुत लॉयल है, मेरा बहुत ख्याल रखती है, चेस्ड वाइफ है मेरी, इसके अंदर ये गुण है, ये गुण है, ये अप्सरा है। कहती है अच्छा तो फिर डायन कौन है? तो कहते हैं वो प्रोस्टिट्यूट को दिखाते हैं। तो वो ऐसे घूंघट उठाते हैं, देखते हैं कि, तो कहते हैं ये तो अप्सरा लग रही है, तो उसको कह रहे हो कि ये डायन है। कहते हैं हाँ ये लगती तो है, प्रेम दिखाती तो है, लेकिन आपका सब कुछ ले लेगी <laughs> सब धन चुरा लेगी और फिर प्रेम भी नहीं देगी, किसी और से प्रेम करेगी। तो ये अप्सरा नहीं है, डायन है। इस तरीके से वो बहुत अच्छा बताते हैं कि no your majesty this is witch because as soon as you are left alone she will get her teeth into you and you let you go until she has sucked your all your blood. That's why she is bitch, जबकि ये अप्सरा आपको लग रही है। इसी तरह से हम लोग भी जो है, जो माया जो है बहुत सुंदर दिखाती है कि बड़ा अच्छा है, है ना। जितनी भी फिल्में, फिल्मों के हीरो हैं वो क्या दिखाते हैं, ओहो उनसे बढ़कर तो कोई आइडियल है ही नहीं, इतनी सुंदर बातें करते हैं, लेकिन नरक से बढ़कर वो लाइफ होती है उनकी, है ना। जाइएगा उस लाइफ में तो क्या देखेंगे कि बिल्कुल नरक से भी ज्यादा वो लाइफ है। जबकि हमारे घर जिसको कि हम सोचते थे अरे ये हमारी मम्मी है, ये हमारे पापा हैं, पापा तो पड़ोसी के हैं, कितने अच्छे दिखते हैं, है ना, कितने बड़े पढ़े लिखे हैं, है ना, कल्चर्ड फैमिली से बिलोंग करते हैं, है ना, बड़ी बड़ी गाड़ियों में घूमते हैं। लेकिन हम देखेंगे कि एक्चुअल में कल्चर जो है हमारे जो पिताजी हैं, हमारे जो माताजी हैं वो फॉलो करते हैं और वो लोग कल्चर फॉलो। उसी तरह से जो व्रज के कृष्ण हैं उनसे भक्ति करनी चाहिए, बाकी कहीं पर भी हमें नहीं जाना चाहिए। तो फोर्थ वाले श्लोका में हमने देखा कि मन को वो इंस्ट्रक्ट कर रहे हैं कि हमें जो है वो असत व्रत नहीं करना है, मुक्ति की इच्छा नहीं करनी है और वैकुंठ में नारायण की भी लक्ष्मी के साथ उपासना नहीं करनी है। हमें केवल व्रज में श्री श्री राधा गोविंद की स्वनिष्ठा भक्ति करनी है। srila prabhupada की जय। किसी का कोई प्रश्न है तो पूछ सकते हैं।